ऐसे शब्द जो किसी शब्द के अंत में जुड़ते हैं या लगते हैं, जिनके कारण से शब्द का अर्थ बदल जाता है तो उन सभी शब्दों को प्रत्यय कहा जाता है। दोस्तों, प्रत्यय लगने के कारण से एक नया शब्द बनता है, जिसका अर्थ पहले वाले शब्द से अलग होता है। आज हम इस वीडियो में जनता शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय शब्द के बारे में बात करने वाले हैं तो वीडियो को पूरा देखें और वीडियो अच्छा लगे तो अपने प्यारे से हाथों से चैनल को सब्सक्राइब कर देना और घंटी वाली बेल आइकन को भी दबा देना। दोस्तों, जनता जो शब्द होता है उसके अंदर ता प्रत्यय लगा होता है और जन इसके अंदर मूल शब्द होता है, यानी जन में ता प्रत्यय लगाने से जनता बनता है। इसके अलावा दोस्तों, परीक्षा में पूछे जाने वाले कुछ महत्वपूर्ण प्रत्यय शब्दों के बारे में भी बात कर लेते हैं, जो बार बार परीक्षाओं में पूछे जा रहे हैं। तो ऐसे प्रत्यय शब्द हैं दर्शनीय, यानी दर्शनीय शब्द के अंदर अन्य प्रत्यय होता है और दर्श इसका मूल शब्द होता है। जब दर्श में अन्य प्रत्यय लगाया जाता है तो दर्शनीय बनता है। नंबर टू है राष्ट्रीय। दोस्तों, राष्ट्रीय शब्द के अंदर राष्ट्र मूल शब्द होता है और ये प्रत्यय होता है। जब राष्ट्र में ये प्रत्यय लगाया जाता है तो राष्ट्रीय बनता है। नंबर थ्री है पुलकित। दोस्तों, पुलकित शब्द के अंदर इत प्रत्यय होता है और पुलक इसका मूल शब्द होता है। जब पुलक में इत प्रत्यय लगाया जाता है तो पुलकित बनता है। नंबर फोर है पढ़ाई। दोस्तों, पढ़ाई शब्द के अंदर आई प्रत्यय होता है और पढ़ इसका मूल शब्द होता है। जब पढ़ में आई प्रत्यय लगाया जाता है तो पढ़ाई बनता है। नंबर फाइव है चोरी। दोस्तों, चोरी शब्द के अंदर चोर मूल शब्द होता है और ई प्रत्यय होता है, यानी यह कह सकते हैं कि चोरी में ई प्रत्यय लगा होता है। जब चोर में ई प्रत्यय लगाया जाता है तो चोरी बनता है। तो इस तरह से दोस्तों, ऐसे कुछ प्रत्यय शब्दों के बारे में भी हमने बात कर ली है जो परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण माने जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों, आप किसी विशेष प्रत्यय शब्द के बारे में कुछ पूछना चाहते हो तो आप अपना कमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको हमारा वीडियो जरा सा भी अच्छा लगा हो तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी वाले बेल आइकन को दबा दें, क्योंकि हम समय समय पर हिंदी व्याकरण से जुड़ी वीडियो लाते रहते हैं।